Welcome to recipe of the week. हम पंजाबी सब्ज़ी बनाते हैं तो इसके साथ हम नान बनाते हैं और वो मैदे की बनाते हैं। तो आज मैं आपके साथ गेहूँ के आटे से garlic butter naan बनाना सिखाऊँगी, जो एकदम सॉफ्ट और एकदम रेस्टोरेंट जैसी बनेगी और गेहूँ के आटे की नान हमारी हेल्थ को नुकसान भी नहीं करता और घर पे बनाना बहुत ही आसान है। तो शुरू करते हैं wheat flour garlic butter naan बनाना। तो इसके लिए हम आटे के लिए सामग्री देख लेते हैं। तो ये मैंने तीन कप गेहूँ का आटा लिया है। जो मेजरिंग कप आता है, इससे नाप के मैंने तीन कप गेहूँ का आटा लिया है, जो हम चपाती के लिए लेते हैं वही आटा है। और ये मैंने आधा कप मीडियम खट्टा दही लिया है। दही हमें रूम टेम्परेचर पर ही लेना है। ये मैंने आधी टीस्पून baking soda लिया है और वन फोर्थ टी स्पून मैंने baking powder लिया है। अगर आपके पास baking powder ना हो तो आप थ्री फोर्थ चम्मच यानी कि three four teaspoon baking soda ले सकते हो। दो टीस्पून मैंने पाउडर शुगर ली है, आधी टीस्पून नमक, डेढ़ table spoon तेल और ये मैंने आटा गूंदने के लिए गुनगुना पानी लिया है। तो सबसे पहले हम आटा तैयार कर लेते हैं। तो मैंने ये एक बड़ा बर्तन ले लिया है, इसमें मैंने ये आटा ले लिया है। ये गेहूँ का आटा है जो हम नॉर्मली चपाती के लिए लेते हैं, वही आटा है। इसमें हम baking powder, baking soda, नमक और पाउडर शुगर ये सब डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम ड्राई ingredients मिक्स कर लेंगे, बाद में हम इसमें तेल डालेंगे। तो ये मैंने तेल डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही भी मैंने ले लिया है। दही हमें रूम टेम्परेचर पर हो वैसा ही लेना है और हमें आटा गूंदने के लिए गुनगुना पानी लेना है। आटे में हमने जो पिसी हुई चीनी डाली है, इससे नान का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये मैंने थोड़ा थोड़ा पानी लेके आटा तैयार करूँगी और ये मैंने गुनगुना पानी लिया है। गुनगुना पानी लेने से आटे में फर्मेंटेशन भी अच्छा आएगा। तो हमें रोटी से थोड़ा सख्त और पराठे से थोड़ा सॉफ्ट ऐसा आटा तैयार करना है। तो इस तरह से मैं आटा तैयार कर लूँगी और अच्छे से फिर हमें पाँच से छः मिनट के लिए इसे मसलना है। अभी थोड़ा सख्त है तो मैं थोड़ा और पानी लेके इसे और सॉफ्ट कर दूँगी। तो इस तरह से मैंने आटा तैयार कर लिया है। तो अभी मैं आटे को ढक के पाँच से छः घंटे के लिए फर्मेंटेशन के लिए छोड़ दूँगी। अभी ठंडी की सीज़न है तो इसे फर्मेंटेशन में पाँच से छः घंटे लगेंगे, गर्मी में चार घंटे में हो जाएगा। तो पाँच से छः घंटे हो चुके हैं। तो आपको मैं दिखा देती हूँ इसमें कितना अच्छा सा फर्मेंट हुआ है। आप देख सकते हो एकदम जालीदार हुआ है हमारा आटा। तो अच्छे से मैं एक से दो मिनट के लिए इसे मसल लेती हूँ और फिर हम इसकी लोई बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हो आटा हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है और ये garlicnaan एकदम सॉफ्ट बनेगी, आप ज़रूर बनाइएगा। तो इस तरह से मैं लोई बना के तैयार कर लेती हूँ। बाकी की सामग्री मैं दिखा देती हूँ। तो ये मैंने बटर लिया है क्योंकि हम बटर नान बनाने वाले हैं। थोड़ी बारीक कटा हुआ हरा धनिया है। ये मैंने सफ़ेद वाले तिल लिए हैं और ये मैंने 10 से 12 कली लहसुन की इस तरह से कद्दूकस कर ली है। ये मैंने गेहूँ का सूखा आटा लिया है। तो इस तरह से हम जो लोई बनाई है इसको कोट कर लेंगे और अच्छे से हम इसे बेल लेंगे। आटा अच्छा होगा तो आपकी नान एकदम सॉफ्ट बनेगी और ये सभी चीज़ें हमें मेज़रमेंट से ही लेनी है तो आपकी ये garlic butter naan एकदम बाज़ार जैसी बनेगी, रेस्टोरेंट जैसी और एकदम सॉफ्ट भी बनेगी। तो इस तरह से मैंने ओवल शेप में ये बेल लिया है, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया इस तरह से लगा लेंगे। अभी मैंने सफ़ेद वाले तिल लिए हैं, अगर आपके पास काले वाले तिल है तो वो भी आप इस तरह से चिपका सकते हो। और ये मैंने गार्लिक ले लिया है। तो इस तरह से बेल लेंगे। और अभी सर्दियों में फ्रेश गार्लिक भी मिलता है तो आप इसका भी इस तरह से धनिया की तरह यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने पतला बेल लिया है, ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला नहीं, इस तरह से हमें बेलना है। तो इस तरह से दो बेलन मारने से अच्छे से ये चिपक जाएगा। ये मैंने कटोरी में पानी ले लिया है और हमें जिस तरफ़ से धनिया और ये सब लगाया है उसकी उल्टी दिशा में हमें इस तरह से पानी लगा देना है। और ये मैंने तवा पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया है और आपको ध्यान में रखना है कि तवा हमें लोहे का ही लेना है, नॉनस्टिक का नहीं लेना है, वरना ये चिपकेगा नहीं। तो इस तरह से मैंने लोहा का तवा अच्छे से गर्म हो जाने के बाद नान डाल दी है। एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। आप देख सकते हो थोड़े थोड़े बबल आने शुरू भी हो चुके हैं। तो जब तक ये सिकता है एक तरफ़ से, तब तक हम दूसरा भी बेल के तैयार कर लेते हैं। यही प्रोसेस करनी है। तो ये फटाफट से बन जाता है और गर्मा गर्म पंजाबी सब्ज़ी के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह से मैंने दूसरा भी बेल लिया है। एकदम आसानी से हम बना सकते हैं। तो इस तरह से दूसरा भी मैंने ओवल शेप में बनाया है। आप गोल भी बना सकते हो। थोड़ा मोटा हो तभी हमें इसमें ये धनिया और ये सब लगा देना है, जिससे दो बेलन मारने से अच्छे से चिपक जाएगा। ये मैंने गार्लिक भी लगा लिया है और सफ़ेद वाले तिल भी लगा दिया है। तो ये मैं एक से दो बेलन और मार दूँगी और अच्छे से ये बेल के तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसे ऐसे ही रखती हूँ और तब तक हम देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हो हमारा नान ऊपर से फूल चुका है तो मतलब नीचे की तरफ़ से अच्छे से सीख चुका है। तो अभी मैं इस तरह से लो, लोहे के उल्टा करके गैस की फ्लेम हाई कर देती हूँ और अच्छे से इसे सेक देना है। इस तरह से घुमा घुमा के हमें अच्छे से इसे सेकना है, जिससे सभी और ये अच्छे से पके।
हमने इसमें baking soda और baking powder लिया है, इसलिए अच्छे से ये फूलेगा। तो आप देख सकते हो एकदम अच्छे से ये सीख रहा है इस तरह से। तो ये आप देख सकते हो कितना बढ़िया बना है। तो ये सीख चुका है। मैं आपको दूसरी साइड भी दिखा देती हूँ इस तरह से। तो ये अच्छे से सीख चुका है। तो गर्मा गर्म गेहूँ के आटे का garlicnaan बनके रेडी है। तो मैं इस पर गरम गरम ही बटर लगा लूँगी। दूसरा भी मैं इसी तरह से सेक लेती हूँ। तो दूसरा भी मैं इसी तरह से पलटा लूँगी और दूसरी तरफ मैं पानी लगा लूँगी। ये प्रोसेस खास करनी है, वरना ये चिपकेगा नहीं और तवा गरम ही होना चाहिए। तो जब तक ये सिकता है तब तक मैं तीसरा भी इस तरह से बेल लेती हूँ। ये गेहूं के आटे से बने हैं, इसलिए ये एक तरफ से हेल्दी भी है। और अभी कोरोना की वजह से हम रेस्टोरेंट में नहीं जा पा रहे, तो आप इस तरह से garlicbutternaan विंटर की सीज़न में बना के घर पे ही खा सकते हो। तो यही प्रोसेस फॉलो करनी है और सारे नान मैं इसी तरह से बनाऊंगी। तो ये तीसरा भी मैंने बेल लिया है। जब तक ये सीख रहा है तब तक हम तीसरा भी इसी तरह से बेल के तैयार कर लेंगे। अभी मैंने ओवल शेप बनाया है, आप गोल भी बना सकते हो। तो ये अच्छे से बेल के रेडी हो चुका है इस तरह से। तो ये आप देख सकते हो अच्छे से ये एक तरफ से फूल चुका है। तो अभी हम पलटा के इसे पहला जैसे हमने सेका वही इसी तरह से हम सेक लेंगे। इस तरह से घुमा घुमा के हमें सेकना है। हमने पानी लगाया है इसलिए ये नीचे अच्छे से चिपक रहा है। और हमें इसमें नॉनस्टिक तवे का यूज़ नहीं करना है क्योंकि वो चिपकेगा नहीं। तो लोहे का या एल्यूमिनियम का तवा हो तो इसी का हमें यूज़ करना है। तो इस तरह से अच्छे से हम सेक लेंगे। आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है इस तरह से। तो ये दूसरा भी अच्छे से सीख चुका है। मैं आपको दूसरी तरफ दिखा देती हूँ। एकदम अच्छा बना है। तो मैं इसे निकाल के इसके ऊपर गरम-गरम ही बटर लगा देती हूँ। तो ये हमारा wheat flour garlicbutternaan बनके रेडी हो चुका है। आप इसे गर्मा-गर्म कोई भी पंजाबी सब्जी के साथ खा सकते हो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और बेल आइकन पे क्लिक करना भी ना भूले। तो ये गर्मा-गर्म wheat flour garlicbutternaan मैंने पंजाबी सब-, सब्जी के साथ सर्व किया है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।